बोलो राधे राधे संगर्ष बरी जिन्दगी में काम्याब होने के लिए आपको देरी और समस्दारी दोनों की जरुरत होती है जीवन का सफर बहुत ही लंबा होता है इसलिए आपको उच्छ उदेशियों का चेहन करना चाहिए सपल्था के लिए निरंतर, रिद, संकल्प और समर्पन जरुरी होता है यदि आप यह दोनों विशेस्ताव से वंचित है तो आप कभी सपल नहीं हो पाएंगे जीवन के मुश्किल पलों में आपको अपने लक्ष को याद रखना चाहिए इससे आपको संगश करने की शक्ती मिलेगी जीवन में अपने लक्ष के लिए संगश करने के लिए आपको स्थिर होना होगा इसलिए आपको धेर्य और सहन सिलता से संगश करना होगा संगश के समय निराश कभी न हो क्योंकि निराश होने से आपकी समस्याय बढ़ सकती है संगश करते समय हमेशा सकारात्मक रहना चाहिए यह आपको सपलता के रास्ते में मदद करती है श्री क्रिष्न हमें समझाते हैं कि हमें अपने करतव्यों का पालन करना चाहिए और उन्हें पुर्णत निभाने के लिए संगश करना चाहिए सफलता के लिए आपको अपनी जिग्यासा को बढ़ाना चाहिए और इसे निरंतर सवेदन चिलता के साथ जीना चाहिए जीवन में कभी भी आपको संगर्ष से डर नहीं लगना चाहिए क्योंकि संगर्ष हमें आगे बढ़ने की शक्ती देता है जब आप स्व्यम को जानते हैं तब आप अन्य लोगों को समझ सकते हैं इस उधरन से हमें यह समझ मिलती है कि हमें श्यम को जानना बहुत ही महत्वपुन है क्योंकि जब हम श्यम को समझते हैं तो हम दूसरों को भी समझ पाते हैं अगर हम खुद को ही नहीं जान पाएंगे तो हम दूसरों को जीवन में कभी भी नहीं जान पाएंगे जीवन में संगीत का सबसे महत्व पुन उदेश्य आत्मा को शांती देना है संगीत न केवल हमारी मनोदशा को बेहतर बनाने में मदद करता है बलकि हमारी आत्मा को शांती भी देता है जो वेक्ति सबी से प्रेम करता है वो बगवान के समान हो जाता है हमें जीवन में सभी मनुश्यों, चन्तूओं एवं पेड़ फोदों से प्यार करना चाहिए यही हमें बगवान के समान बनाते है जब तक आपके मन में नपरत होती है तब तक आप खुद को कभी भी शान्ती नहीं दे पाएंगे क्योंकि नपरत हमारी आत्मा को शान्ती नहीं दे पाती श्री कृष्ण कहते हैं अगर आप जीवन में एक सपल वैक्ती बनना चाहते हैं तो अपने सपनों को पूरा करने के लिए संगर्ष करे उनसे धरे नहीं क्योंकि सपलता उनीके कदमों में होती है जो डर को हरा देते हैं जो डर का सामना करते हैं क्योंकि डर के आगे जीत है जीवन संगर्षों से बरा है और जो जीवन में संगर्ष करते हैं वो इस जीवन को पार कर जाते हैं बोलो रादे रादे